नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका परीक्षा चिंतन यूट्यूब चैनल में। कृषि स्नातक छात्रों के लिए एक खुशखबरी है कि उनकी भर्ती जो AGTA 2021 PET के माध्यम से नहीं आ सकी है, वो PET 2022 के माध्यम से 15 फरवरी तक आपको नोटिफिकेशन जो है 15 से 20 फरवरी के बीच तक आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। आज के का न्यूज़ चैनलों में जो है हिंदुस्तान जॉब्स में भी इसके बारे में जो है जानकारियाँ दी गई हैं कि चौंतीस सौ छब्बीस पद जो हैं प्राविधिक सहायक ग्रुप सी की वो भरे जाएंगे। इसके अलावा कुछ और भी जानकारियाँ जो हैं इसे में दी गई हैं, उनके बारे में भी हम लोग देखेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो को। जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। वहाँ पे सबसे पहले जो है जानकारी आप लोगों को टेलीग्राम ग्रुप में शेयर किया जाता है। और जो भी नए हैं वो टेलीग्राम चैनल को और यूट्यूब चैनल दोनों को ज्वाइन कर लीजिएगा लेटेस्ट अपडेट के लिए। चलिए हम लोग स्टार्ट करें। तो सबसे पहले अगर देखें तो प्राविधिक सहायक के चौंतीस सौ छब्बीस पद जो हैं अभी तक खाली हैं, उनके लिए अधियाचन जो है आयोग को मिला है। और अध्यक्ष प्रवीण कुमार के द्वारा जो भी जानकारियाँ दी गई हैं उनको बारे में भी हम लोग देखेंगे, क्योंकि वेबसाइट जो है इसकी तैयार हो चुकी है, बन रहा है और एक दो दिन में इसके प्रोसेस जो है कंप्लीट होने के बाद जो है नोटिफिकेशन आपको जल्द ही देखने को मिल जाएगी। तो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ग्रुप सी की सी प्राविधिक सहायक के चौंतीस सौ छियालीस पदों पर जल्द भर्ती कराने जा रहा है। इन भर्तियों में जो है पुराने 906 पद जो कि 2013-14 में जो यूपीपीसीएस के माध्यम से वैकेंसी निकली थी 6000 कुछ पदों के लिए, उनमें 9 से 6 पद जो है वो खाली रह गए थे और उनको सुप्रीम कोर्ट के द्वारा आदेश दिया गया था कि इनको छूट दी जाए एक वैकेंसी के माध्यम से, उनमें इनको एज रिलैक्सेशन और सभी चीज़ें जो हैं उनको छूट प्रदान करना है, क्योंकि अभी यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से AGTA की वैकेंसी जो है नोटिफिकेशन आता है, तो इसमें PET जो है परीक्षा जो है कराई जा रही है और इंटरव्यू समाप्त हो चुका है, इसलिए जो है इसमें शामिल करने के लिए इनको PET से छूट दी जाएगी। इसके अलावा इनको एज रिलैक्सेशन भी जो है दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक कन्फ्यूजन जो है यहाँ पे दिया गया है कि 906 पद कुछ छोड़कर जो है 2540 पदों के लिए विज्ञापन जो है वो निकलेगा, जो कि PET 2022 के माध्यम से होगा। अभी इसके बारे में स्थिति जो है आयोग के द्वारा ही क्लियर किया जाएगा, तो जल्द ही आपको इसके चैनल के माध्यम से बताया जाएगा। आज अभी आयोग में पता करने के बाद आप लोगों को जानकारी दी जाएगी कि क्या ये टोटल पद जो हैं PET 2022 के माध्यम से ऐड होके आएंगे, उनको एज रिलैक्सेशन 906 जो सीटें हैं उनमें एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा जो पुराने छात्र हैं, और उनको शामिल करने के लिए PET बाध्यता जो है अनिवार्य नहीं रहेगी। इन सभी के बारे में हम लोग देखेंगे, पूछेंगे, जानकारी मिलेगी तो। तो यहाँ पे जो है कि ये 906 अगर आ, लोगों को अलग से करेंगे तो फिर टोटल पदों की संख्या जो है वो 2540 हो जाएगी। अगर सभी को शामिल करते हुए वैकेंसी निकालेंगे, उनको शामिल कर लेंगे पर बिना PET के माध्यम से और उनको एज रिलैक्सेशन जो है छूट दिया जाएगा, तो ये चौंतीस सौ छियालीस पदों के लिए विज्ञापन जारी हो सकता है। अभी आयोग के ऊपर ये डिपेंड करेगा, आयोग क्या कैसे करता है। तो यहाँ पे पूरी जानकारी जो है दी हुई है। तो ये वैकेंसी जो है 2013 में छाछठ सौ अट्ठाईस पदों के लिए, यहाँ पे देखिए 2013 में इसके लिए विज्ञापन निकाला था किसी प्राविधिक सहायक के 906 पद जो है उसी में शामिल थे, वो जो कि खाली रह गए थे और उसमें किसी कारण से जो है आरक्षण इन सभी विसंगतियों के कारण चेंज होने के कारण 906 पद जो है वो रिक्त रह गए थे और उनके ज्वाइनिंग जो है नहीं हो पाई थी। तो उनको सुप्रीम कोर्ट के द्वारा नई भर्ती में छूट प्रदान करने का आश्वासन दिया गया था और सुप्रीम कोर्ट के द्वारा आदेश दिया गया था। तो उसी के क्रम में जहाँ तक हमें लग रहा है कि इसमें 906 पद जो है शामिल करके टोटल पदों पे सापेक्ष जो है विज्ञापन निकाला जाएगा और उसमें इन छात्रों को जो 2013 के छात्र थे उनको एज रिलैक्सेशन जो है छूट प्रदान की जाएगी और उनके लिए पेट की क्वालिफिकेशन जो है, पेट की बाध्यता जो है वो उनके लिए नहीं रहेगी। बाकी और भी जो छात्र होंगे जो उन्होंने 2013 के बाद नहीं उसमें फॉर्म नहीं शामिल किया था, वो उनके लिए जो है पेट 2022 के माध्यम से ये नोटिफिकेशन रहेगा। उनको पेट 2022 की मार्कशीट के नंबर के आधार पर उनको सेलेक्ट मुख्य परीक्षा के लिए सम्मिलित किया जाएगा। और इसके अलावा जो है अध्यक्ष जी हैं प्रवीण कुमार, उनके द्वारा भी एक जानकारी दी गई है इसमें, तो उनके बारे में भी देख लेते हैं। तो प्राविधिक सहायक के चौंतीस सौ पद के भरने के बाद यहाँ पे देखिए तो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने विभिन्न सरकारी विभागों में समूह की भर्तियों के लिए आयोजित प्रारंभिक, ये तो नहीं पुराना हो गया, ये वाला हो गया। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को कृषि विभाग से प्राविधिक सहायक के रिक्त चौंतीस सौ छियालीस पदों पर भर्ती के लिए प्रस्ताव मिला है। इसका मिलान करते हुए रिक्तियों के आधार पर भर्ती के लिए जल्द विज्ञापन निकालने की जो है तैयारी चल रही है। आयोग 906 पदों को छोड़कर शेष 2540 पदों के लिए अभ्यर्थियों को मौका देगा। तो यहाँ पे जो है न्यूज़ के माध्यम से तो यही जानकारी दी जा रही कि 2540 पद जो है वो पेट 2022 के माध्यम से होगा। बाकी 906 पद जो हैं वो अलग से उनकी प्रक्रिया होगी और उनको पेट 2022 के माध्यम से नहीं करा के उनके परीक्षा जो है दोनों की एक साथ ही होगी, लेकिन फॉर्म जो है अलग-अलग सम्मिलित कराने की, फॉर्म सबमिट कराने की प्रक्रिया जो है हो रही है, जो कि न्यूज़ चैनल के माध्यम से। जब तक आयोग के माध्यम से स्थिति साफ नहीं होती है, नोटिफिकेशन जारी नहीं होता है, तब तक आप लोगों के लिए कोई ऑथेंटिक तो अभी न्यूज़ है नहीं। ये तो न्यूज़ चैनल के माध्यम से जो भी जानकारी किसी के माध्यम से प्रदान की जाती है वही छापा जाता है। तो आप लोग भी अपनी तैयारी करते रहिए। और यहाँ पे देखिए लिखा है पुराने और नए के लिए अलग-अलग जो है यहाँ पे दिया हुआ है, पुराने और अलग के लिए यहाँ पे आवेदन जो है वो लिया जाएगा। जिस भर्ती प्रक्रिया जल्द पूरी की जा सकी। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष प्रवीण कुमार का कहना है कृषि प्राविधिक सहायक के रिक्त पदों की भर्ती के लिए एनआईसी के सॉफ्टवेयर जो है वो तैयार किया जा रहा है। तो यानी आईसी जो है वो सॉफ्टवेयर इस भर्ती के विज्ञापन जारी करने के लिए तैयार कर रहा है। एक दो तीन चार पाँच जो भी होगा ये दस फरवरी के अंदर आपका तैयार हो जाएगा और उसके बाद जो है आपको पंद्रह फरवरी तक नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट नोटिफिकेशन जो है अगर कोई भी वैकेंसी आएगी तो वो AGTA की ही आएगी और इसके बाद ही जो भी वैकेंसियाँ आएंगी उनके बारे में उसके बाद नोटिफिकेशन जारी होगा। तो ये मान के चलिए आपका 20 फरवरी से पहले पहले आपको AGTA के चौंतीस सौ छियालीस पदों के लिए विज्ञापन निकलेगा, जिसमें 906 के अलग बात की जा रही है यहाँ पे न्यूज़ चैनल के माध्यम से। अभी जो भी स्थिति साफ होगी उसके बारे में आप लोगों को अवगत कराया जाएगा चैनल के माध्यम से। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन किए रहेंगे तो वहाँ पे आप लोगों को बता दिया जाएगा क्या हो रहा है आयोग में। तो जो भी नए हैं छात्र चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देंगे या आप परीक्षा चिंतन सर्च करके टेलीग्राम पे ज्वाइन हो सकते हैं और study for all agriculture competitive exam channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं हम और कुछ छात्रों को सिलेबस के लिए भी कुछ उनको कट ऑफ इन सभी के बारे में काफ़ी मैसेज आ रहा था, उसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में जो है डिस्कशन करेंगे क्या कैसे रहेगा इन सभी के बारे में जानकारी मिलने के बाद। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।